स्वागत है आपका हमारे चैनल Naval IT Studio में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आज के वीडियो को बिल्कुल भी आप स्किप न करें और वीडियो को पूरा देखें, जिससे आपको जो भी बताया जाए आज के क्लास में वो बिल्कुल आपको समझ में आए। और आज का वीडियो जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ स्पेशली जो है कि कुछ स्टूडेंट्स का जो है रिक्वायरमेंट था कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जैसे ट्रिपल सी एग्जाम के लिए कि ट्रिपल सी एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा कमांड, जैसे मतलब कोई कमांड पे देखा वर्ड काउंट किस मेनू में होता है, या फिर जो है पूछ दिया कि डिजिटल सिग्नेचर का ऑप्शन किस मेनू में होता है, या फिर ऐसे कई सारे कमांड पूछ देता है जो ट्रिपल सी एग्जाम में कि कौन सा मेनू जो आ, कौन से मेनू में कौन सा कमांड होता है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आपके ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज के जो वीडियो में हम यही कवर करने वाले हैं, इसी क्षेत्र को कवर करने वाले हैं कि जो है कि कौन सा कमांड किस मेनू में होता है। और आज हम मुख्य रूप से उन कमांड को ही देखेंगे जो कि आपके ट्रिपल सी एग्जाम में जनरली पूछे जाते हैं। कई बार जो पूछे जा चुके हैं उन कमांड को हम विशेष करके देखेंगे, जिससे कि बाद में भी अगर हमारे एग्जाम में कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो कि आपके मेनू से रिलेटेड हों कि वर्ड काउंट किस मेनू में होता है, या फिर ऐसे ऑटोमेटिक स्पेल चेक किस मेनू में होता है, तो ऐसे क्वेश्चंस को आप ईजिली कर पाएँ और आपको इन क्वेश्चंस को करने में कोई समस्या न हो। ठीक है, तो इसमें कई सारे स्टूडेंट्स की रिक्वायरमेंट आई थी, तो मैंने जो है फाइनली जो है कहा कि इस पर एक वीडियो बनाता हूँ। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम आज लिब्रे ऑफिस राइटर में। ठीक है, आज के वीडियो में हम कवर करेंगे लिब्रे ऑफिस राइटर के मीनू। ठीक है, और लिब्रे ऑफिस राइटर के जो मेनूज हैं उनमें जो है कि जो इंपॉर्टेंट कमांड्स हैं जो कि आपके ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या फिर पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं, उनको हम इम्पोर्टेंट रूप से देखेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम आ जाते हैं अपने लिब्रे ऑफिस पे। ठीक है, लिब्रे ऑफिस पर आ जाते हैं, तो लिब्रे ऑफिस को हम ओपन कर लेते हैं। ठीक है, तो हमने लिब्रे ऑफिस को यहाँ ओपन किया। तो दोस्तों मैं एक बार बता दूं आपको कि जो लिब्रे ऑफिस स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि लिब्रे ऑफिस है क्या। तो लिब्रे ऑफिस क्या है, आपका एक ऑफिस में कार्य करने के लिए बनाया गया कई सारे सॉफ्टवेयरों का समूह है, जिसमें कि आपके कुल छः सॉफ्टवेयर मौजूद हैं, जो कि क्या है इसमें लिब्रे ऑफिस में writer, calc, impress, draw, math और बेस, कुल छः सॉफ्टवेयर मौजूद होते हैं। जैसे कि आपका आपने एम एस ऑफिस तो पढ़ा ही होगा, एम एस ऑफिस में आपने पढ़ा होगा M S Word, M S Excel, M S PowerPoint. ठीक है, तो उसमें आपके ये तीन सॉफ्टवेयर मुख्य रूप से जो कि आपके ट्रिपल सी में भी पढ़ाए जाते हैं और अधिकांश कोर्स में आप पढ़ते हैं, बेसिक में भी पढ़ते हैं। लेकिन इसके अतिरिक्त भी कुछ प्रोग्राम होते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में, जैसे कि Microsoft Office Access, Microsoft Office Outlook, Microsoft Input Designer. ठीक है, ऐसे कई सारे आपके प्रोग्राम्स माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में मौजूद हैं। इसी तरीके से आपके लिब्रे ऑफिस भी है। ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की तरह से ही आपका एक लिब्रे ऑफिस कंपनी है। ठीक है, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ने अपना बनाया माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नाम से, उसी तरीके से लिब्रे वाले ने बना दिया लिब्रे ऑफिस नाम से। ठीक है, जो लिब्रे ऑफिस है इसको द डॉक्यूमेंट फाउंडेशन के द्वारा लॉन्च किया गया है लिब्रे ऑफिस। और जो लिब्रे ऑफिस और एम एस ऑफिस में एक बहुत ही खास अंतर है, एम एस ऑफिस और लिब्रे ऑफिस में एक बहुत ही खास अंतर है, और वो है क्या चीज़ की जो आपका लिब्रे ऑफिस है ना, लिब्रे ऑफिस आपका ओपन सोर्स है, जबकि जो एम एस ऑफिस है वो प्रोप्राइटरी है, यानी प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर है, यानी कि हम कह सकते हैं कि वो क्लोज सोर्स है, ठीक है। और ओपन सोर्स और क्लोज सोर्स का मतलब आप भली भांति जानते होंगे कि ओपन सोर्स का क्या मतलब होता है। ओपन सोर्स का मतलब ये होता है कि ये सॉफ्टवेयर फ्री में उपलब्ध होते हैं और जब ये कंपनियां सॉफ्टवेयर को बनाती हैं उसके बाद से ये कंपनियां बाद में उससे कोई रुपए वसूल नहीं करती हैं जो भी इसके यूजर्स होते हैं। जैसे कि हमें अगर Computer में लिब्रे ऑफिस यूज करना है तो हमें इसकी कंपनी से ख़रीदना नहीं पड़ेगा, हम इसके फ्री में जो है कि हम इसके वेबसाइट से जाकर सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन जो हमारा एम एस ऑफिस है, एम एस ऑफिस प्रोप्राइटरी है, इसको जो है यूज करने के लिए हमें क्या करना होता है, कंपनी से इसको खरीदना पड़ता है, परचेज करने की आवश्यकता पड़ती है एम एस ऑफिस को। तो एम एस ऑफिस प्रोप्राइटरी है और जो लिब्रे ऑफिस है ये क्या है आपका, लिब्रे ऑफिस आपका ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो चलिए हम आ जाते हैं सबसे पहले लिब्रे ऑफिस राइटर पे। सबसे पहले चीज़ की जो लिब्रे ऑफिस राइटर है आपका एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है, बिल्कुल एम एस वर्ड की तरह, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड जैसे देखिए इसी तरीके से खुलता है ना, तो बिल्कुल वैसा ही इंटरफेस आपको इसमें भी मिलेगा एम एस ऑफिस की तरह ही। लेकिन क्या है उसमें जो है कि कुल टैब्स होते हैं, उसमें क्या होता है, होम टैब, इंसर्ट टैब, ठीक है, उसके बाद page layout, references, mailing, review और व्यू, ये सब टैब्स होते हैं। लेकिन इसमें क्या है आपका लिब्रे ऑफिस में देखिए ध्यान से देखेंगे तो पहला क्या है फाइल मेनू, फिर एडिट मेनू, फिर व्यू मेनू, फिर इंसर्ट मेनू, फिर फॉर्मेट, फिर स्टाइल्स, फिर टेबल, फिर फॉर्म, फिर टूल्स और विंडो और हेल्प, ये कुल इतने मेनू दिए गए हैं, ठीक है। और पहले हम इसके इंटरफेस से कुछ परिचित हो लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो नीचे दिया गया है इसमें लिब्रे ऑफिस वाले में, इसमें तो इसमें अगर आप देखेंगे तो सबसे नीचे क्या है आपका स्टेटस बार बोलते हैं, जिसमें यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड कोने पे पेज वन ऑफ वन दिखा रहा है कुल कितने पेज हैं डॉक्यूमेंट में, फिर यहाँ दिखा रहा है कितने वर्ड और कितने कैरेक्टर लिखे गए हैं, फिर पेज का स्टाइल, लैंग्वेज, ये सब जानकारी उपलब्ध कराता है। और यही अगर आप आएंगे राइट साइड कोने पर, क्या करेंगे, राइट साइड अगर आप कोने पे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाएगा जूम साइज, ठीक है। अगर आप इसको घटाएंगे तो मिनिमम आप जा सकते हैं कितना, मिनिमम आपका हो सकता है जूम साइज ट्वेंटी, ठीक है। मिनिमम करेंगे तो ट्वेंटी पे जाएगा मिनिमम। और अगर आप इसको बढ़ाते हैं, ठीक है, अगर आप मान लीजिए इसको बढ़ाते जाते हैं तो बढ़ाएंगे तो कहाँ पहुँचेगा लास्ट, लास्ट आपका पहुँचेगा ये सिक्स हंड्रेड पर। अधिकतम जो है जूम साइज कितना हो सकता है सिक्स हंड्रेड। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा कि लिब्रे ऑफिस राइटर में न्यूनतम जूम साइज बीस परसेंट और अधिकतम जूम साइज छः सौ परसेंट होता है, ठीक है। और इसके बाद से और हम कुछ चीज़ें जान लेते हैं। तो ये तो हमारा हो गया जूम साइज जो कि अधिकांशतः पूछा जाता है। इसके बाद आपसे पूछा जाता है कि डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होता है, कि लिब्रे ऑफिस राइटर में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होता है। देखिए हमने क्या किया, लिब्रे ऑफिस राइटर को हमने ओपन किया, अभी तक हमने कोई चेंजिंग तो किया नहीं है। तो देखिए डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज क्या है लिब्रे ऑफिस राइटर में ट्वेल्व, कितना है ट्वेल्व पी टी। तो ट्वेल्व याद रखेंगे आप कि लिब्रे ऑफिस राइटर में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज कितना होता है ट्वेल्व पी टी, वन पॉइंट होता है। और अगर आप इसमें मिनिमम करेंगे तो मिनिमम आपका सिक्स पी टी होता है ड्रॉप डाउन में, और अधिकतम नाइन्टी सिक्स पी टी होता है ड्रॉप डाउन लिस्ट में, ओके।
इसके बाद जो आपका ये भी पूछता है कि जो लिब्रे ऑफिस राइटर है, लिब्रे ऑफिस राइटर में जो है कि डिफ़ॉल्ट रूप से कौन सा फॉन्ट होता है, लिब्रे ऑफिस राइटर में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट कौन सा होता है। तो देखिए आप यहाँ दिया हुआ डिफ़ॉल्ट फॉन्ट क्या लगा हुआ है इसमें, फॉन्ट नेम लिबरेशन सेरिफ, ठीक है। लिबरेशन सेरिफ जो है कि डिफ़ॉल्ट रूप से फॉन्ट होता है इसमें। तो default font size, default font क्या होता है, जूम मिनिमम मैक्सिमम कितना होता है, ये सबको आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं मीनू पे। तो कुल कितने मीनू हैं इसमें, पहले चीज़ हम काउंट कर लेते हैं कुल कितने मीनू होते हैं, क्योंकि ये भी कई बार पूछ देता है एग्जाम में। तो क्या है देखिए, file, edit, view, insert, format, styles, table, form, tools, windows और हेल्प। यानी कुल आपके हो गए, कुल कितने मीनू हो गए, दो, चार, छः, आठ, दस, एक, ग्यारह। कुल कितने मीनू है इसमें, ग्यारह मीनू आपके मौजूद हैं, ठीक है। अब इस मेनू में किसमें क्या कमांड है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़ेंगे और इसको कॉपी में नोट भी कर लीजिएगा किसमें कौन सा कमांड है। जो भी मैं इंपॉर्टेंट बताऊंगा कि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो उसको ज़रूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा जो फाइल मेनू है, फाइल मेनू अगर हम देखते हैं तो फाइल मेनू में सबसे पहले आपको मिलता है न्यू, ठीक है। न्यू में देखिए आप आएंगे तो न्यू में आपको क्या मिलेगा, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, स्प्रेडशीट, प्रेजेंटेशन, किसी प्रकार की कोई अगर नई फाइल लेनी है तो नई फाइल लेने के लिए न्यू कमांड होता है यहाँ पे। जो ओपन भी आपका किस में होता है, फाइल मेनू में होता है। New, open, open remote, close, wizard. देखिए आपके इसमें देखिए न्यू पूछा जाता है, ओपन पूछा जाता है, इसके अतिरिक्त आपका सीधा पूछा जाता है कि विजार्ड ऑप्शन किस मेनू में होता है। तो विजार्ड ऑप्शन किस मेनू में है आपका, विजार्ड ऑप्शन आपका फाइल मेनू में है। टेम्पलेट भी पूछ देता है, टेम्पलेट क्या होता है, टेम्पलेट आपका ऑलरेडी कुछ बनाए हुए डिजाइन्स होते हैं आपके पेज के, तो टेम्पलेट भी पूछता है, विजार्ड और टेम्पलेट पूछता है कि आपके किस मेनू में होते हैं, ठीक है। तो ये आपका फाइल मेनू में होता है। ऐसे ही जो सेव, सेव एज तो आपको पता ही होगा ऑलरेडी, तो सेव, सेव एज कहाँ होते हैं, फाइल मेनू में ऑलरेडी होते ही हैं। इसके अतिरिक्त अगर आप पीडीएफ में सेव करना चाहते हैं तो किस जो है कि मेनू का यूज करेंगे, तो हम फाइल मेनू का यूज करके हम आएंगे एक्सपोर्ट पे और एक्सपोर्ट एज पीडीएफ करके हम पीडीएफ में एक्सपोर्ट कर सकते हैं अपनी फाइल को, ओके। इसके बाद इस तरीके से अगर हमें प्रिंट प्रीव्यू देखना है तो प्रिंट प्रीव्यू के शॉर्ट की जरूर ध्यान रखिएगा। देखिए इसमें आपका सेव एज के शॉर्ट की कंट्रोल शिफ्ट एस होता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद प्रिंट प्रीव्यू के शॉर्ट की कंट्रोल शिफ्ट ओ होती है। प्रिंट प्रीव्यू में क्या होता है, हम प्रिंट करने से पहले उसको देखते हैं कि कैसा प्रिंट होने पर दिखेगा डॉक्यूमेंट हमारा, ठीक है। तो प्रिंट प्रीव्यू, प्रिंट, ये सभी आपका, और साथ में जो है कि प्रिंटर सेटिंग और प्रॉपर्टी। देखिए डिजिटल सिग्नेचर को जरूर ध्यान रखिएगा, डिजिटल सिग्नेचर जरूर पूछता है। तो डिजिटल सिग्नेचर कहाँ पे होता है, फाइल मेनू में होता है। तो देखिए इसमें से इंपॉर्टेंट कौन कौन से जो अधिकांश पूछे जाते हैं, exit LibreOffice, digital signature, print preview, export as PDF, save as, template, wizard और ओपन न्यू। इतने कमांड आपके फाइल मेनू के हैं जो कि अधिकांशतः आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इन कमांड्स को आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे, इसको नोट कर लेंगे कि फाइल मेनू में कौन-कौन से कमांड होते हैं। तो मुख्य रूप से आप लिख लीजिएगा new, open, wizard, template, save as, export as PDF या फिर export, print preview, digital signature और एग्जिट। ठीक है, ये सभी आपके इसमें पूछे जाते हैं। इसके अतिरिक्त आप एक चीज़ और ध्यान रखेंगे कि एग्जिट लिब्रे ऑफिस, लिब्रे ऑफिस से बाहर आने के लिए शॉर्ट की क्या होती है, कंट्रोल क्यू। अगर आप कंट्रोल क्यू प्रेस करते हैं तो क्या होगा कि आप लिब्रे ऑफिस जो प्रोग्राम होता है ना, लिब्रे ऑफिस जो सॉफ्टवेयर होता है, इससे बाहर आ जाएंगे। नहीं, लिब्रे ऑफिस से बाहर आने के लिए हम कंट्रोल क्यू करते हैं, नहीं एग्जिट करते हैं। तो ये हो गया हमारा फाइल मेनू। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं नेक्स्ट मेनू जो है हमारा एडिट है। क्या है, एडिट। तो एडिट में क्या होता है, देखिए एडिट में आपका क्या दिया हुआ है कि आपका एडिट में आपको अंडू रीडू करना हो, कट कॉपी पेस्ट करना हो, पेस्ट स्पेशल करना हो, तो ये सभी मिलेगा। साथ में सिलेक्शन भी आपको मिलता है एडिट मेनू में ही। ओके, और साथ में जैसे फाइंड तो आपने पढ़ा होगा, फाइंड आपका होता है, और कमेंट भी आपका कहाँ पे मिलेगा, देखिए कमेंट अगर आपने ऑलरेडी जो बनाया हुआ है तो कमेंट को एडिट करने का कमांड मिलता है इसमें। तो अगर आपको ये चीज़ है कि कमेंट इंसर्ट करना, तो कमेंट आप इंसर्ट नहीं कर सकते। एडिट से ये ध्यान रखिएगा, कमेंट को एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, अगर पहले से कोई कमेंट ऐड किया गया उसको डिलीट कर सकते हैं आप एडिट मेनू से, लेकिन नया कमेंट आप एडिट मेनू से ऐड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको एडिट में बस यही ध्यान रखना है कि एडिट में क्या दिया हुआ है कि एडिट में आपका ट्रैक चेंज है, फाइंड है, फाइंड रिप्लेस है, सेलेक्ट ऑल है, ठीक है, और कट कॉपी पेस्ट और अंडू रीडो, ये सब तो आपका होता ही है। ठीक है, तो बस इतने कमांड आपको याद रखना है एडिट मेनू से, यानी undo redo repeat, undo redo है, और कट कॉपी पेस्ट है, और सेलेक्ट ऑल है, और फाइंड रिप्लेस है। बस ये कमांड आपको याद रखना है एडिट मेनू से, बाकी नीचे से आपके क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं। इसके बाद आपका व्यू है। व्यू देखिए, व्यू क्या होता है, आपको कैसे देखना है, यानी किसी प्रकार का कुछ देखना हो तब के लिए हम व्यू मेनू का यूज करते हैं। ठीक है, ऐसे में जो है कि आपसे क्या पूछा जाता है कि रूलर बार शो हाइड करने के लिए किस मेनू का यूज करेंगे, या फिर ग्रिड लाइंस को, ग्रिड्स को शो करने हाइड करने के लिए किसका यूज करेंगे। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे कहाँ से, आप व्यू से करेंगे, व्यू मेनू में आपका होता है। ठीक है, और डिफ़ॉल्ट रूप से हमारा कौन किस व्यू में होता है, तो नॉर्मल व्यू में होता है हमारा लिब्रे ऑफिस। और साथ में आप ध्यान रखेंगे स्टेटस बार शो हाइड करने के लिए आप व्यू से ही करेंगे, रूलर्स को भी शो हाइड आप यहीं से कर सकते हैं, और स्क्रॉल बार को भी शो हाइड कर सकते हैं, ग्रिड्स को भी शो हाइड कर सकते हैं। साथ में देखिए जो आपका फॉर्मेटिंग मार्क होता है इस, ठीक है, ये भी आपको मिलेगा। और इसमें देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका क्या मिल जाएगा, आपका साइड बार। साइड बार तो बिल्कुल आप ध्यान में रखेंगे।
क्योंकि जो साइड बार है, पूछा था कि साइड बार की शॉर्ट की क्या होती है। जो साइड बार है, साइड बार जो आप देख रहे होंगे इस साइड में राइट साइड में कुछ ये कमांड दिख रही है, यही आपका होता है साइड बार। इसको शो हाइड करने के लिए कंट्रोल प्लस एफ फाइव का यूज किया जाता है। इसके साथ ही नेविगेटर भी पूछा जाता है। नेविगेटर देखिए आपको कहाँ मिलेगा, व्यू मेनू में। नेविगेटर जो होता है इसके लिए शॉर्टकट की एफ फाइव होती है और ये आपका व्यू मेनू में होता है, ठीक है। और ये फुल स्क्रीन की शॉर्ट की भी पूछी जाती है, बहुत ज़रूरी है फुल स्क्रीन की शॉर्ट की। तो फुल स्क्रीन के लिए शॉर्ट की क्या इस्तेमाल करते हैं, control shift plus F four का इस्तेमाल किया जाता है। किसके लिए, फुल स्क्रीन के लिए control plus shift plus J का इस्तेमाल करते हैं। और इस पर अगर हम दबाएंगे तो क्या होगा, हमारा जो लिब्रे ऑफिस वो फुल स्क्रीन में दिखने लगेगा, इसके टाइटल बार हाइड हो जाएंगे। ओके, तो ये हो गया आपका व्यू मेनू। इसके बाद हम बढ़ते हैं इंसर्ट मेनू में। तो इंसर्ट मेनू में पहला क्या दिया है, पेज ब्रेक। तो पेज ब्रेक तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कंट्रोल इंटर इसके लिए शॉर्ट की होती है। तो अगर पेज ब्रेक करना है, यानी पेज ब्रेक को इंसर्ट करना है तो आप इंसर्ट मेनू में जाएंगे। कोई इमेज देखिए, इमेज, चार्ट, मीडिया, कोई ऑब्जेक्ट या फिर कोई शेप इंसर्ट करना है तो आप कहाँ से इंसर्ट करेंगे, इंसर्ट मेनू से। यानी अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट में कोई इमेज लगाना है, कोई चार्ट, कोई मीडिया, शेप, ऑब्जेक्ट कुछ भी लगाना है, कोई बाहर से कोई भी चीज़ अगर आपको लगाना है अपने डॉक्यूमेंट में, तो आप क्या करेंगे, इंसर्ट मेनू पे जाएंगे। तो इसमें इंपॉर्टेंट आपका पेज ब्रेक हो जाता है, इमेज होता है, ठीक है। तो पेज ब्रेक, इंसर्ट इमेज आपका इंसर्ट मेनू में होता है। इसके अतिरिक्त टेक्स्ट बॉक्स, टेक्स्ट बॉक्स कहाँ से इंसर्ट होगा आपका, इंसर्ट से ही होगा। कमेंट भी इंसर्ट कहाँ से होगा, इंसर्ट मेनू से होगा। फिर आपने वर्ड आर्ट पढ़ा होगा, ठीक है। तो वर्ड आर्ट जो आपने पढ़ा था एम एस ऑफिस में, वर्ड आर्ट नाम से जो पढ़ा था वो आपको मिलेगा लिब्रे ऑफिस में फॉन्ट वर्क नाम से, ठीक है। ऐसे मैं भी जो है कि जब पहली बार लिब्रे ऑफिस को देखा तो कुछ इंटरफेस समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन जब मैंने इसको थोड़ा सा ध्यान दिया और इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस किया तो बिल्कुल ईजी हो गया और इसमें कोई कठिन नहीं रह गई और बहुत ही ईजी है ये भी, बिल्कुल आपके एम एस ऑफिस की तरह ही। बस क्या है कि उसमें टैब्स की जगह इसमें से आपके मीनू आ गए हैं, ठीक है। और जैसे उसमें हम बोलते हैं वर्ड आर्ट बोलते हैं, इसमें हम क्या बोलते हैं, फॉन्ट वर्क। तो देखिए हम फॉन्ट वर्क पे आएंगे ना, देखो बिल्कुल एम एस ऑफिस की तरह देखो दिखा दिया ना। ऐसे जो भी आपको सेट करना है आप सेट कर लो और ओके कर दो, ठीक। देखो आपका टेक्स्ट लिख करके आ गया। अब इसमें एडिट करना है, डबल क्लिक करो, आप यहीं पे जो कुछ भी लिखना है तो आपका यहीं पे लिख लो, ठीक है। देखो इसमें मैंने मान लिया यहाँ पे लिख दिया Naval IT Studio, ठीक है। और तो कर दिया, देखो आपका लिख गया। अब इसको जो भी साइज आपको घटाना बढ़ाना है आप इसको साइज को घटा बढ़ा लो, अपना साइज सेट कर लो, ठीक है। और बाकी टोटल आपका बिल्कुल उसी तरीके से कमांड आपके मिलेंगे। इसमें भी जो आपका एम एस ऑफिस था, ठीक है। और देखो कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर देना है, ठीक है।
तो ये आपका इंसर्ट में क्या मिल रहा है, आपको पेज ब्रेक मिल रहा है, कोई इमेज इंसर्ट करना हो तब के लिए ऑप्शन है, टेक्स्ट बॉक्स है, कमेंट है और फॉन्ट वर्क भी है। फॉन्ट वर्क यानी कि आपका वर्ड आर्ट होता है। और हाइपर लिंक मिलता है, यानी लिंक अगर क्रिएट करना हो तो हाइपर लिंक भी आपको मिलेगा इसी में, और कंट्रोल के इसकी शॉर्ट की होती है। साथ में बुक मार्क बनाना चाहते हैं, बुक में आपने देखा होगा कि डायरी उरी में क्या होता है, एक आ, उसमें धागे की तरह लगा होता है जिसको हम बीच में कहीं पढ़ते हैं वहीं पर लगा देते हैं, बाद में डायरी फिर वहीं से हम खोल सकते हैं आसानी से। वैसे ही आपका बुक मार्क करने के लिए यानी कि अपने डॉक्यूमेंट में मार्क लगाने के लिए बुक मार्क का इस्तेमाल करते हैं, तो बुक मार्क भी आपको इसी में मिलेगा। साथ में स्पेशल कैरेक्टर भी इंसर्ट कर सकते हैं और page number, header, footer, footnote, end note, ये सभी आप इंसर्ट मेनू से ही ऐड कर पाएंगे। ओके, चलिए, तो इंसर्ट में आपको ध्यान में क्या रखना है, header, footer, page number, footnote और फिर हाइपरलिंक, फॉन्ट वर्क, कमेंट और इमेज, ऑब्जेक्ट, शेप और पेज ब्रेक, ये सभी आपके किस में होते हैं, इंसर्ट मेनू में। ओके, फिर हम बढ़ते हैं फॉर्मेट। देखिए फॉर्मेट में जो है कि आपके टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग आ जाती है, जैसे आपको बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कुछ भी करना है तो कहाँ आएंगे आप, फॉर्मेट मेनू में टेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको मिल जाएगा bold, italic, underline, single underline, double underline या फिर सुपरस्क्रिप्ट, सबस्क्रिप्ट, ऐसे बहुत सारे आपके कमांड मिल जाएंगे। तो आप इसमें शॉर्ट की जरूर याद कर लेंगे। देख लीजिए यहाँ पर शॉर्ट की आपकी स्पष्ट दिख रही हैं। बोल्ड के लिए कंट्रोल बी, इटैलिक के लिए कंट्रोल आई, डबल अंडरलाइन के लिए कंट्रोल डी और सुपरस्क्रिप्ट के लिए कंट्रोल शिफ्ट पी, सबस्क्रिप्ट के लिए control shift B. Increase size, font की साइज बढ़ाने के लिए कंट्रोल के साथ ब्रैकेट क्लोज है, डिक्रीज साइज के लिए कंट्रोल के साथ ब्रैकेट ओपन है और केस को बदलने के लिए शिफ्ट एफ थ्री है। ठीक है, तो ये आपके टेक्स्ट के जो भी हैं कमांड आपको मिल जाएंगे। फिर स्पेसिंग, एलाइन, क्लोन फॉर्मेटिंग, तो इसमें देखिए इसमें ज़्यादातर कोई ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है। इसमें बस आपसे ये पूछा जा सकता है कि टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग संबंधी कमांड कहाँ पे होते हैं, फिर bold, italic, underline, superscript, subscript, ये सभी आपके कमांड कहाँ पर मिलते हैं। तो ये आपको फॉर्मेट मेनू के अंतर्गत मिलते हैं। फॉर्मेट मेनू में होता है टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कहाँ से होती है, फॉर्मेट मेनू से होती है। तो यही बहुत सिंपल सा है, तो आप इसको भी याद रखेंगे। फॉर्मेट मेनू में इसको नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा, नोट्स बना लेंगे तो आपको याद करने में आसानी रहेगी, क्योंकि मात्र एक बार देखने से याद नहीं हो जाने वाला है। तो आप इसको कॉपी में ज़रूर नोट कर लीजिएगा जो इंपॉर्टेंट कमांड्स हैं। फिर है स्टाइल, तो स्टाइल में आप हेडिंग वन, हेडिंग टू, अगर आप जो हम स्टाइल देते थे एम एस ऑफिस में जो होम टैब में होता था स्टाइल्स, वो आपका इसमें स्टाइल्स अलग मेनू दिया हुआ है। इसमें से आप हेडिंग वन, हेडिंग टू या फिर टाइटल ऐसे आप जो है कि इसको चेंज कर सकते हैं। बाकी आप लिस्ट या बनाना हो तो वो सब भी आप यहाँ से बुलेट लिस्ट, नंबर लिस्ट आप यहीं से बना सकते हैं। तो बुलेट नंबर लिस्ट बनाने के लिए आप स्टाइल मेनू का भी यूज कर सकते हैं। ओके, फिर आप जो है कि टेबल, टेबल आपका जो होता है सिंपली इंसर्ट टेबल, आप देखिए टेबल इंसर्ट करने के लिए हम टेबल मेनू का इस्तेमाल करेंगे। ये तो बहुत ही सिंपल है कि जब हमें टेबल संबंधी कोई भी काम करना होगा तो हम टेबल मेनू का इस्तेमाल करेंगे। और इंसर्ट टेबल के लिए शॉर्ट की कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व होती है। और साथ में फार्मूला इंसर्ट करने के लिए भी शॉर्ट की पूछता है तो क्या होता है, एफ टू होता है। एफ टू फार्मूला इंसर्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। और बाकी जो है कि टेबल मेनू जो है कि टेबल इंसर्ट करने या फिर टेबल को मॉडिफाई करने, टेबल को डिलीट करने, टेबल को मर्ज करने या फिर टेबल को स्प्लिट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है टेबल मेनू का। फिर है फॉर्म, तो फॉर्म में जो है कि आपका इससे क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है। वैसे जो है कि इसमें कुछ कमांड्स दिए गए sir text box, check box, caption, ये सब आप इंसर्ट करना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल करेंगे। लेकिन इससे जो है कि आपका कोई ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चन अभी तक तो नहीं देखा गया कि फॉर्म मेनू से कोई क्वेश्चन पूछा गया हो, ठीक है। फिर है आपका टूल्स, तो देखिए टूल्स में क्या है, ऑटोमेटिक स्पेल चेकिंग दिया है ना, तो शिफ्ट एफ सेवन और स्पेलिंग चेकिंग के लिए एफ सेवन है, ऑटोमेटिक स्पेल चेकिंग के लिए शिफ्ट एफ सेवन है, ऐसे ही थीसरस के लिए कंट्रोल एफ सेवन है। तो ये सब आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए आर्ट क्या पूछा जाता है, ऑटोमेटिक स्पेल चेक के फिर स्पेलिंग चेक के लिए, स्पेलिंग चेक के लिए F seven, automatic spell checking के लिए शिफ्ट एफ सेवन और थीसरस के लिए कंट्रोल एफ सेवन। ये तीनों शॉर्ट की बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके तहत तो वर्ड काउंट तो बहुत बार बार पूछा जाता है। देखिए हमने वर्ड काउंट क्लिक किया, देखिए यहाँ पे जो है कि हमने कोई ये जो है कि हमने क्या किया, जो लिखा है ऑलरेडी, ये क्या है आपका कि हमने डायरेक्टली वर्ड आर्ट यानी कि हमने फॉन्ट वर्क लिया, इसलिए इसमें नहीं दिखा रहा है। अगर आप नॉर्मली कुछ भी टेक्स्ट लिखते हैं, जैसे मान लिया मैंने क्या किया, यहाँ पे अपना नाम लिख दिया, ठीक है, हमने इसमें क्या किया, अपना नाम लिख दिया, ठीक है। अब अगर हम क्या करते हैं, टूल्स में आते हैं और यहाँ करते हैं हम वर्ड काउंट, तो देखिए अब जो है कितने जो है डॉक्यूमेंट में कितने वर्ड्स हो गए, दो वर्ड्स हो गए, कैरेक्टर कितने हो गए, ग्यारह हो गए। तो ऐसे वर्ड काउंट क्या करता है, कैरेक्टर और वर्ड को दिखाता है, काउंट करता है। तो टूल्स में आपको क्या कमांड मिलता है कि आपको स्पेलिंग चेक के लिए, ऑटोमेटिक स्पेल चेकिंग के लिए, थीसरस के लिए कमांड मिलता है। साथ में वर्ड काउंट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। और ऑटो टेक्स्ट भी कंट्रोल एफ थ्री इंपॉर्टेंट होगा इसके लिए। साथ में लाइन नंबरिंग और मैक्रो, मैक्रो का ऑप्शन भी पूछता है। मैक्रो आपका किस मेनू में था, मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए मैक्रो है, और क्या है आपका लाइन नंबरिंग है, ऑटो टेक्स्ट है, वर्ड काउंट है और स्पेलिंग चेक है, ठीक है। तो ये चीज़ें कमांड जरूर याद रखेंगे। ये सभी कमांड कहाँ पे होते हैं, टूल्स मेनू में होते हैं। इसको कॉपी में आप बिल्कुल नोट कर लें। फिर है आपका विंडो मेनू। विंडो मेनू में क्या होता है कि आपको एक विंडो से दूसरे विंडो में जाना, तो इसके लिए इसका इस्तेमाल होता है। वैसे तो इसका जो है कि क्वेश्चन भी आपका एग्जाम में नहीं पूछता है विंडो मेनू से। बाकी आप ये जानेंगे कि विंडो मेनू से अगर आपको इस हमारे लिब्रे ऑफिस राइटर या फिर लिब्रे ऑफिस कैल्क ऐसा कई सारा खोला है आपने, तो उसमें से एक विंडो से दूसरे विंडो पर जाने के लिए लिब्रे ऑफिस में एक विंडो से दूसरे विंडो पर जाने के लिए हम विंडो मेनू का इस्तेमाल करेंगे। फिर है आपका हेल्प। हेल्प में क्या होता है कि आपको अगर आप कुछ हेल्प लेनी है तो आप हेल्प ले सकते हैं हेल्प मेनू से। और आपका पूछता है कि हेल्प के लिए शॉर्टकट की क्या होती है या फिर एफ वन किसके लिए शॉर्टकट की इस्तेमाल की जाती है। तो जो एफ वन है, एफ वन आपका हेल्प के लिए शॉर्टकट की इस्तेमाल किया जाता है। तो आप याद रखेंगे कि हेल्प की शॉर्ट की एफ वन होती है और हेल्प मेनू आपका लिब्रे ऑफिस में सबसे लास्ट वाला मेनू होता है, ठीक है। और बाद में अगर आप हेल्प में ही नीचे आएंगे तो आपको मिलेगा अबाउट लिब्रे ऑफिस। ये लिब्रे ऑफिस के बारे में जानकारी उपलब्ध कराता है कि लिब्रे ऑफिस का कौन सा वर्जन है, इंटरफेस क्या है, टोटल उसके बारे में जानकारी आपको उपलब्ध कराता है, ठीक है। तो जो लिब्रे ऑफिस है द डॉक्यूमेंट फाउंडेशन के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस तरीके से जो हमने आज देखा है लिब्रे ऑफिस राइटर के जो मेनू है उसमें कौन-कौन से कमांड मौजूद हैं और कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्ट की जो कि आपके ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा और आप लोग इससे आपकी तैयारी और भी बेहतर हो पाएगी, ठीक है। तो इसको आप जो भी मैंने आपको बताया कि जो इम्पोर्टेंट है, हर मेनू में मैंने आपको बताया कि ये आपका ऑप्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि किस मेनू में से आपका टूल्स मेनू में मैंने बताया कि मैक्रो, वर्ड काउंट, ऐसे कुछ कमांड मैंने बताया कि ये सभी इंपॉर्टेंट है। ऐसे जिस जिस मेनू में सभी मेनू में लगभग बताए गए, तो इन सबको आप बिल्कुल कॉपी में नोट कर लें और उसको याद कर लें लिब्रे ऑफिस राइटर के लिए, क्योंकि आज हमने लिब्रे ऑफिस राइटर का हमने देखा है। तो लिब्रे ऑफिस राइटर से अगर आपके मेनू से क्वेश्चन आ जाएंगे कौन सा किस मेनू में होता है, तो अब इस वीडियो के देखने के बाद, तैयार करने के बाद आपको तो कोई समस्या नहीं आनी चाहिए बिल्कुल से, ठीक है। अगर कोई समस्या आती है तो आप उसको कमेंट कर सकते हैं, उसका सॉल्यूशन आपको दिया जाएगा। और दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से Telegram Channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जो भी आपके कुछ अपडेट्स होते हैं जो कि आपको इस Telegram Channel में मिल जाएंगे। और साथ में जो भी आपके क्लासेस कराई गई हैं पहले भी ट्रिपल सी की, उन सब का लिंक आपको उस ग्रुप में मिल जाएगा। तो आप वहां से जो है Telegram Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, उस चैनल में आपको पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। जो भी पहले क्लास हुई है उनका भी लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से क्लास को फिर से देख सकते हैं, ठीक है। और साथ में आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक हमारे website Naval I T studio dot com, तो आप उस पर जा कर के कुछ इंपॉर्टेंट जो भी लिब्रे ऑफिस संबंधी शॉर्ट कीज हैं, इंपॉर्टेंट शॉर्ट कीज मैंने जो लिब्रे ऑफिस राइटर है, लिब्रे ऑफिस कैल्क है, लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस है, इन सब की शॉर्ट कीज और साथ में जो इनका मिनिमम मैक्सिमम जूम साइज होता है, इन सब के बारे में अपने मैंने वेबसाइट पे दे रखा है। तो आप वहाँ वेबसाइट पर जा कर के मिनिमम मैक्सिमम और जूम साइज, साथ में जो भी LibreOffice Writer, Calc, Impress के शॉर्ट कीज है इनके बारे में पढ़ सकते हैं। इसके अतिरिक्त भी कई सारे ऐप और जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ट्रिपल सी के, इनके बारे में नोट्स आपको उस पर मिल जाएंगे, तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, और आज का वीडियो कुछ ज़्यादा ही लंबा हो गया, लेकिन मैंने सोचा कि आज जो है कि जो भी आपके डाउट्स हैं, जो लिब्रे ऑफिस को लेकर के, लिब्रे ऑफिस राइटर के कमांड और मीनू को लेकर के, वो डाउट आपका बिल्कुल सॉल्व हो जाए, ठीक है। तो मैंने इसमें जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी आपके लिब्रे ऑफिस राइटर में, उसको मैंने आज क्लियर करा दिया है। और अगर अब, अब भी आपको कोई समस्या है तो उसको आप कमेंट कर सकते हैं, जिसकी आपको आगे उसके बारे में जानकारी दे दी जाएगी। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे और इम्पॉर्टेंट कुछ ऐसे ही चीज़ों के साथ। तब तक के लिए बिल्कुल आप पढ़ते रहिए और तैयारी करते रहिए।